स्टार्ट करते चैप्टर फोर थर्टीन पे थे, जो था हमारा चैप्टर छठी इंद्री। छठी इंद्री को कैसे उपयोग में लाया जाएगा, उसको हम कर रहे थे। चलिए स्क्रीन शेयर करती हूँ और मैं स्क्रीन थोड़ी बड़ी भी कर देती ताकि आप देख जाए। ठीक है, अभी विजिबल है ना प्रॉपर?
हाँ जी।
ठीक है, मैंने मार्क भी कर दिया, यहाँ से शुरू करना है। मस्तिष्क में
थो, थोड़ा सा बड़, थोड़ा सा बड़ा कर दो।
और बड़ा कर दूँ,
हाँ जी। हाँ जी।
स्टार्ट कीजिए।
मस्तिष्क में कोशिका विन्यास के बीच में कहाँ पर एक ऐसा अंग है जो उस विचार के कंपनों को प्राप्त करता है जिसे आवाज कहा जाता है। अब एक अब तक विज्ञान ये नहीं खोज पाया कि छठी इंद्रिय का ये अंग कहाँ पर स्थित है, परंतु ये महत्वपूर्ण नहीं है कि वास्तविकता यही है कि इंसान शारीरिक इंद्रियों के अतिरिक्त अन्य स्रोतों से भी सटीक ज्ञान प्राप्त करते हैं। ये ज्ञान आमतौर पर तब प्राप्त होता है जब मस्तिष्क किसी असाधारण प्रेरणा के प्रभाव में कार्य करता हो, कोई आपातकालीन स्थिति जो भावनाओं को जागृत करती हो और दिल की धड़कन को सामान्य से अधिक तीर कर देती है। छठी इंद्रिय को हरकत में ला सकती है और आमतौर पर लाती भी है। जो व्यक्ति कार चलाते हैं, जो व्यक्ति कार चलाते समय किसी दुर्घटना से बाल बाल बच गया हो, ये बात जानता है कि इन अवसरों पर छठी इंद्रिय अक्सर बचाव करती है और क्षण भर में दुर्घटना को टालने में मदद करती है। ये तथ्य बताए हैं ताकि मैं एक महत्वपूर्ण तथ्य बता सकूँ। अदृश्य परामर्शदाताओं की मेरी बैठक में मैंने पाया कि मेरा उन विचारों और ज्ञान को अधिक ग्रहण करने की ग्रहण करने की स्थिति में है जो छठी इंद्रिय के माध्यम में मुझ तक पहुँचते हैं। दर्जनों अवसरों पर मैंने आपातकालीन स्थितियों का सामना किया। उनमें से कुछ इतने गंभीर थे कि मेरा जीवन ही खतरे में था। किसी चमत्कारिक शक्ति ने मुझे इन मुश्किलों के पार निकलने का मार्गदर्शन दिया जो मेरे अदृश्य सलाहकारों के प्रभाव में संभव हुआ। काल्पनिक लोगों के साथ बैठ के आयोजित करने का मेरा मूल लक्ष्य सिर्फ़ ये था कि मैं अपने अंतर्मन को आत्म सुझाव के सिद्धांत द्वारा ये निश्चित गण प्रदान करूँ जो मैं हासिल करना चाहता था। पिछले कुछ सालों में मेरा प्रयोग बिल्कुल अलग हो, अलग ही रास्ते पर चल पड़ा। अब मैं अपने काल्पनिक परामर्शदाताओं के पास हर कठिन हाँ जी, कहाँ मैम?
मार्क कर दिया हर कठिन समस्या।
हर हाँ थोड़ा मार्क कर दीजिए, मैं मेरी स्क्रीन ऊपर की ना निकल हो गया।
अभी दिख रहा है? मार्क कर दिया मैंने।
नहीं, स्क्रीन नहीं ऊपर जा रही, थोड़ा ऊपर करिए, कहाँ है? हाँ। अब मैं अपने काल्पनिक काल्पनिक परामर्शदाताओं के पास हर कठिन समस्या को ले जाता हूँ जो मेरे या मेरे क्लाइंट्स के सामने आती हैं। परिणाम अक्सर आश्चर्यजनक होते हैं। हालाँकि मैं पूरी तरह से परामर्श के इस स्वरूप हाँ, परामर्श के इस स्वरूप पर निर्भर नहीं करता हूँ। छठी इंद्रिय कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप इच्छा में ओढ़ लेते हैं या हटा देते हैं। इस महान शक्ति का प्रयोग करने की योग्यता धीमे धीमे आती है और इस पुस्तक में बताए गए अन्य सिद्धांतों में के प्रयोग में आती है। चाहे आप कोई भी हो या इस पुस्तक को पढ़ने का आपका उद्देश्य कुछ भी हो, आप इसका लाभ उठा सकते हैं। चाहे आप इस अध्याय में बताए गए सिद्धांत को समझ ही पा, समझ ही ना पाए। ये खास तौर पर तब सच है जब आपका प्रमुख उद्देश्य धन का संग्रह या अन्य भौतिक वस्तुओं का संग्रह हो। छठी इंद्रिय वाला अध्याय इसलिए शामिल किया गया है क्योंकि पुस्तक इस तरह डिज़ाइन की गई है कि इसका इसका लक्ष्य एक पूर्ण फिलॉसफी प्रस्तुत करना है, जिसके द्वारा व्यक्ति अपना मार्गदर्शन बिना किसी गलती के कर सके और जो वह जीवन में चाहता है उसे हासिल कर सके। समस्त उपलब्धि का शुरुआती बिंदु इच्छा है। अंतिम बिंदु उस किस्म का ज्ञान है जो समझ की ओर ले जाता है। खुद की समझ, दूसरों की समझ, प्रकृति के नियम की समझ, सुख की समझ।
इस तरह की समझ पूरी तरह सिर्फ़ तभी आती है जब आप छठी इंद्रिय के सिद्धांत से परिचित होते हैं और इसका प्रयोग करते हैं। इस अध्याय को पढ़ने के बाद आपने ये गौर किया होगा कि आप इसे पढ़ते समय मानसिक प्रेरणा के एक ऊँचे स्तर पर उठ गए हैं, उठ गए थे। अद्भुत। आज से एक महीने बाद इसे एक बार फिर पढ़ें और आप पाएँगे कि आपका मन प्रेरणा के और भी अधिक ऊँचे स्तर पर विचरण कर रहा है, कर रहा होगा। इस अनुभव को समय समय पर दोहराते रहें और इस बात से कोई सरोकार ना रखें कि आप उस समय कितना अधिक या कितना कम सीख पाए हैं। और अंततः आप अपने आप को एक ऐसी शक्ति का स्वामी पाएँगे जो निराश को दूर फेंक, निराशा, जो निराशा को दूर फेंकने में, डर को परास्त करने में टाल मटोल को छोड़ने में और अपनी काल्पनिक कल और अपनी कल्पनाशीलता का अधिक मुक्त उपयोग करने में आपको समर्थ बनाएगी। तब आपको लगेगा कि आपने उस अनजान किसी चीज़ को छू लिया है जो हर सच्चे महान चिंतक, लीडर, कलाकार, संगीतकार, लेखक और राजनेता के पास होती है। तब आप अपनी इच्छाओं को उनके भौतिक या आर्थिक रूप में उतनी ही आसानी से रूपांतरित करने की स्थिति में होंगे, जितनी आसानी से आप विरोध का पहला चिन्ह देखते ही पहले घुटने टेक देते थे और मैदान छोड़ देते थे।
तो क्लियर हुआ कि हमें अपने सिक्स्थ सेंस को डेवलप करना है। सिक्स सेंस होती है ना, किसी भी चीज़ के होने या ना होने में हमें पहले आभास हो जाता है। है ना? होता है ना? तो कहते हैं ना कि इसकी सिक्स सेंस बहुत जल्दी काम करती है मतलब वो पता चल जाता है। तो उसको डेवलप करना भी बहुत ज़रूरी है, उस पर भी काम करना बहुत ज़रूरी ठीक है? आइए चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पर। यहाँ से स्टार्ट कीजिए।
डर के छह भूतों को कैसे निकाला जाए? दौलतमंद बनने के लिए दिमाग खाली करना। इससे पहले कि इस फिलासफी के किसी हिस्से को आप सफलतापूर्वक प्रयोग में ला सकें, आपका मन इसे प्राप्त करने के लिए तैयार होना चाहिए। तैयारी कठिन नहीं है। ये उन तीनों शत्रुओं के अध्ययन, विश्लेषण और समझ से शुरू होती है, जिन्हें आपको दूर भगाना होगा। अनिर्णय, शंका और डर। छठी इंद्रिय तब तक काम नहीं करेगी जब तक कि तीनों शत्रु इनमें से एक भी आपके दिमाग में बने रहेंगे। इस दुष्ट त्रिमूर्ति के सदस्य आपस में करीबी रूप से जुड़े हैं। जहाँ एक मिलेगा, वहाँ के दो भी आसपास ही मिलेंगे। अनिर्णय डर का अंकुर है। जब आप पढ़ें तो इसे याद रखें। अनिर्णय शंका में बदलता है। फिर ये दोनों मिल जाते हैं और डर बन जाते हैं। अक्सर ये मिलने की प्रक्रिया धीमी होती है। ये भी एक कारण है कि ये तीनों शत्रुओं तीनों शत्रु इतने खतरनाक क्यों होते हैं? वे अंकुरित होते हैं और बढ़ते रहते हैं और हमें उनकी उपस्थिति का पता तक नहीं चलता। इस अध्याय की बाकी का भाग उस लक्ष्य का वर्णन करता है जिसे हासिल किया जाना चाहिए। इससे पहले कि इस पूरी फिलासफी का प्रैक्टिकल प्रयोग किया जाए, ये उस स्थिति का भी विश्लेषण करता है जिसमें बहुत सारे लोग गरीबी में सिमट गए हैं और ये सच्चाई बता, और ये सच्चाई बताता है जिसे उन सभी व्यक्तियों को समझ लेना चाहिए जो अमीर बनना चाहते हैं, चाहे इसे धन के संदर्भ में मापा जाए या मानसिक अवस्था के संदर्भ में, जो धन से अधिक मूल्यवान होती है। इस अध्याय का उद्देश्य है छह मूलभूत डरों के कारण और इलाज पर ध्यान केंद्रित करना। इससे पहले कि हम किसी दुश्मन को जीत सकें, हमें उसका नाम, उसकी आदतें, उसके रहने की जगह पता होना चाहिए। जब आप पढ़ें तो सावधानी से विश्लेषण करें और ये निर्धारित करें कि इन छह आम डरों में से कोई आपके साथ तो नहीं। हाँ मैं से कोई आपको साथ में तो नहीं जुड़ा हुआ है। इन सूक्ष्म शत्रुओं की आदतों से धोखा ना खाएँ। कई बार अंतर मन में छुपे रह, कई बार ये अंतर मन में छुपे रहते हैं, जहाँ उन्हें खोजना मुश्किल होता है और उन्हें स्पष्ट करना तो और भी मुश्किल होता है। छह मौलिक डर। कुछ छह मौलिक डर होते हैं जिनके किसी सामंजस्य के कारण हर सामान्य हर सामान्य इंसान कभी ना कभी दुख उठाता है, जिन्हें सही छह डर नहीं समझते। ऐसे अधिकांश लोग भाग्यशाली होते हैं। उनके सबसे आम प्रकट होने के क्रम में है गरीबी का डर, आलोचना का डर, बुरे स्वास्थ्य का डर, प्रेम के विछोह का डर, बुढ़ापे का डर, मौत का डर। बाकी सब डर कम महत्वपूर्ण है, उन सभी को इन छह शीर्षकों में शामिल किया जा सकता है। हर मानसिक अवस्था में, हर मानसिक अवस्था से अधिक कुछ नहीं है। किसी भी मानसिक अवस्था को नियंत्रित किया जा सकता है और उसे दिशा भी दी जा सकती है। इंसान तब तक कुछ भी नहीं बन सकता जब तक कि उसके मन में किसी संवेग के रूप में इसका विचार ना आए। इस वक्तव्य से एक अधिक महत्वपूर्ण वक्तव्य निकाला जा सकता है। इंसान के विचार संवेग तत्काल अपने आप को अपने भौतिक रूपों में रूपांतरित करना शुरू कर देते हैं, चाहे वे विचार ऐच्छिक हों या अनैच्छिक। वे विचार संवेग जिन्हें सिर्फ़ संजोगवश ग्रहण किया जाता है, वे विचार जो वे विचार ऐच्छिक हो या अनैच्छिक, वे विचार जो अन्य मस्तिष्कों से निकलते हैं, किसी के आर्थिक, व्यवसायिक, प्रोफेशनल या सामाजिक भाग्य का निर्धारण कर सकते हैं। ठीक उसी तरह जिस तरह की वे विचार संवेग करते हैं, जिन्हें कोई पूरे इरादे और सोच विचार कर जन्म देता है। हम जहाँ तक उस व्यक्ति के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण आधारशिला रख रहे हैं जो नहीं जानता कि कुछ लोग किस्मत वाले क्यों नजर आते हैं, जबकि उनके बराबर या उनके अधिक योग्यता, प्रशिक्षण, अनुभव और मानसिक क्षमता के लोग बदकिस्मती की लहरों से क्यों डूब डूबते उतरते हैं। इस तथ्य को इस वक्तव्य से स्पष्ट किया जा सकता है कि हर इंसान में अपने मन को पूरी तरह नियंत्रित करने की योग्यता होती है और स्पष्ट रूप में इस नियंत्रण के द्वारा हर इंसान अपने मन को उन घुसपैठिए विचार संवेगों के लिए खुला रख सकता है जो दूसरे मन से आ रहे हैं, जहां फिर वह अपने मन के दरवाजे बंद रख सकता है और केवल अपने चुने हुए विचार संवेगों को अंदर दाखिल होने की अनुमति दे सकता है। प्रकृति ने इंसान को सिर्फ़ एक ही चीज़ पर पूरा नियंत्रण दिया है और वह है विचार। ये तथ्य जब इस तथ्य के साथ जुड़ जाता है कि इंसान जो भी बनाता है वह विचार के रूप में शुरू होता है, तो उस सिद्धांत के बहुत करीब आ जाते हैं जिसके द्वारा डर को जीता जा सकता है। हो गया।
आप ये आप ये सच, अगर ये सच है कि हर तरह के विचार में अपने भौतिक रूप में रूपांतरित होने की प्रवृत्ति होती है और ये सच है, इसमें संदेह की कोई गुंजाइश ही नहीं है, तो ये भी उतना ही सच है कि डर और गरीबी के विचार संवेग, साहस और आर्थिक लाभ के संदर्भ में रूपांतरित नहीं किए जा सकते हैं।
बस सुलोचना जी आज का इतना ही रखते हैं, एक एक क्लियर करेंगे, ठीक है ना।
गरीबी का डर। ठीक है।
आज का इतना ही रखते हैं।
हाँ जी।
अभी देखा हमने कितने डरों को हमने पढ़ा कि हमारे मन में वो डर रहते हैं। अभी जैसे बिजनेस से रिलेट करूँ तो भी यही रहता है कि अगर हम किसी से बात कर रहे हैं तो वो क्या कहेगा, वो करेगा या नहीं करेगा, मतलब कितने डर हमारे मन में पहले ही आने लगते हैं। तो अब क्या करना है, ये डरना नहीं है, डर के, के वो कहा आजकल डायलॉग चलते हैं ना, डर के आगे जीत है।
हम्म।
तो डरना नहीं है, उस डर को भगाना है, उस डर को अपनी ताकत में कन्वर्ट करना है। तभी आप अपने, देखो भगवान ने कहते हैं ना कि इंसान को बनाया सब एक ही है, बट क्या होता है एक्चुअली कि कुछ लोग उन चीजों का उपयोग सही से करते हैं और कुछ लोग बिल्कुल भी नहीं करते, है ना। तो क्या होता है कि उन चीजों को हमें अपने आप में डेवलप करना है और डेवलप करके अपने सभी ड्रीम्स को हम कंप्लीट कर सकते हैं। जो यहाँ पर हमें अभी बताया ना, सोचने की ताकत, कि हमारे जो माइंड की शक्ति है उसको हम बहुत विकसित कर सकते हैं। और ये सब हमारे मन का वहम है कि कोई क्या कहेगा, कोई क्या सोचेगा। तो ये कहते हैं ना, एक तो हम कुछ भी मतलब दिमाग में चीजें क्यों आती है, एक हमारे मन में किसी चीज को लेकर डाउट्स रहते हैं, उसको लेके हम कोई निर्णय सही से नहीं ले पाते और फिर उसके साथ एक डर हमारे अंदर पैदा हो जाता है। और ये तीन चीजें ना हमें आगे बढ़ने से रोकती है। तो क्या करना है कि हमें सबसे पहले तो अपना डिसीजन लेना है, उस डिसीजन पे टिके रहना है, उस पर डाउट नहीं करना, साथ ही साथ उस डर को भगाना है कि आगे हमें बढ़ना है, कि हम सक्सेसफुल हो जाएँगे तभी हम आगे बढ़ पाएँगे, है ना। क्लियर है? और कोई कुछ कहना चाहता है?
हाँ जी।
गोल्डी जी, रीता जी, प्रदीप जी, पंडित जी। पंडित जी तो बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर सकते हैं।